भाभी की चल रही थी गांव में ही रहने वाले एक व्यक्ति से नाजायज संबंध। जब भाभी के देवर को पता चला कि भाभी की चल रही है किसी और से नाजायज संबंध, तो देवर ने भाभी को करने लगा ब्लैकमेल, जिससे परेशान होकर भाभी ने देवर का कर दिया काम तमाम। नमस्कार, आदाब, प्रणाम, मैं गुड्डू कुशवाहा आपका स्वागत करते हैं हमारा चैनल RL GALORE में। आप देख रहे हैं सच्ची घटना की एक नई एपिसोड के साथ एक नई कहानी। चलिए पूरी कहानी बतलाते हैं आपको थोड़ी विस्तार से। दोस्तों, यह कहानी यूपी का एक जिला लगता है जिस जिले का नाम गाजियाबाद होता है और इसी जिले के अंतर्गत एक शहर आता है और इस शहर का नाम मोदी नगर होता है। और इसी मोदी नगर शहर के अंतर्गत एक गांव आता है, उस गांव का नाम bishokhar रहता है। इसी गांव में एक परिवार रहता है और इस परिवार में pawan अपने बड़े भाई lalit के साथ रहा करता था। lalit की शादी हो चुकी होती है। lalit की जो पत्नी होती है उसका नाम दीपा रहता है। दीपा देखने में बेहद खूबसूरत रहती है। इसी बीच lalit का जॉब बेंगलोर के एक प्राइवेट कंपनी में लग जाता है। lalit अपने घर परिवार पत्नी को छोड़कर बेंगलोर चला जाता है। अब घर में अकेले lalit की पत्नी और उसके भाई pawan रहने लगता है। pawan ऑटो चलाया करता है जिससे कि घर के जरूरत पूरी होती है। pawan घर से सुबह 9 बजे ऑटो लेकर निकलता है और रात के करीबन 10 बजे वापस अपने घर लौटता है। अब घर पर दीपा पूरी तरह से अकेले रहने लगती है। इसी बीच में दीपा का तबीयत खराब हो जाती है। दीपा के सर बहुत ज़्यादा दर्द करने लगता है। दीपा को देखने वाला कोई नहीं होता। दीपा जैसे तैसे करके अपने देवर यानी pawan को कॉल लगाती है और कहती है, देवर जी आप कब तक घर आओगे, मेरे सर में बहुत ज़्यादा दर्द उठ रहा है। देवर यानी pawan कहता है, भाभी मुझे आने में कुछ समय लगेगा, मैं मेडिकल वाले को कॉल कर देता हूँ, वह दवा लेकर घर पर आएगा, आप उससे दवा ले लेना। दीपा कहती है, ठीक है देवर जी, आप मेडिकल वाले को कॉल कर दीजिए कि वह जल्दी दवा लेकर आए। pawan पड़ोस में ही एक मेडिकल दुकान पर faizan नाम का लड़का रहता है, उसे कॉल करता है और पूरी बात बताता है और कहता है कि तुम मेरे घर पर जाओ, मेरी भाभी की सर में बहुत ज़्यादा दर्द उठ रहा है। faizan बैग में दवा रखता है और अपनी बाइक को स्टार्ट करके सीधे pawan के घर पर पहुंच जाता है। faizan बैग में दवा रखता है और अपनी बाइक को स्टार्ट करके सीधे pawan के घर पहुंच जाता है। भाभी को आवाज़ लगाता है, भाभी घर के बाहर आती है और faizan भाभी को दवा देता है और दे करके faizan जाने लगता है। पर दीपा यानी भाभी faizan को रोकते हुए कहती है, आप थोड़ी देर रुक जाइए, मैं आपके लिए चाय बनाकर लाती हूँ, चाय पी करके आप चले जाइएगा। faizan भाभी के बात मानते हुए रुक जाता है। इधर भाभी चाय बनाकर लाती है और दोनों साथ में बैठकर चाय पीते हैं। चाय पीते हुए दीपा और faizan की कब आंखें चार हो जाती है दीपा को और faizan को पता ही नहीं चलता।
थोड़ी ही देर में दोनों अपने आप पर काबू नहीं रख पाते और दोनों के बीच में एक संबंध कायम हो जाता है। अब इधर शाम होने लगती है तो faizan दीपा से कहता है, मैं चलता हूँ, बहुत ज़्यादा टाइम हो चुका है। दीपा faizan के सिर पर एक चुम्मा देती है और faizan को जाने से पहले कहती है, आप अपना नंबर दे दो। faizan नंबर देकर वहां से निकल जाता है। दोस्तों कहते हैं कि नाजायज संबंध एक बार किसी के साथ स्थापित हो गया तो वह रुकने से भी नहीं रुकता, कुछ ऐसा ही होता है। इसी बीच दीपा faizan को कॉल लगाती है और अपने घर पर बुलाती है। faizan भी दीपा के बात मानते हुए उसके घर पर आता है और भाभी के साथ फिर से वही संबंध स्थापित कर रहा होता है। इसी समय दीपा का देवर यानी pawan घर पर पहुंचता है और वह अपनी भाभी को आपत्तिजनक हालत में देखकर एकदम चौंक जाता है। pawan कुछ करता उससे पहले pawan की भाभी यानी दीपा और faizan pawan की पैर पकड़कर माफी मांगने लगते हैं और गिड़गिड़ाने लगते हैं। दीपा रोते रोते कहती है, देवर जी आप यह बात अपने भैया को मत बताइएगा। pawan कहता है, ठीक है भाभी, मैं अपने भैया को यह बातें नहीं बताऊंगा, पर मेरी एक शर्त है। दीपा और faizan कहता है, ठीक है pawan, तुम बताओ कि तुम्हारी क्या शर्त है। pawan कहता है, अभी मुझे बीस हजार रुपया चाहिए, आप लोग अभी हमें दे दो तो मैं यह बात अपने भैया को नहीं बताऊंगा। faizan pawan को वह पैसा लाकर तुरंत देता है। pawan वह पैसा लेकर अपने घर से चला जाता है। दो दिन का समय बीत जाता है, pawan घर पर नहीं आता है। तो इसी बीच भाभी अपने देवर यानी pawan को कॉल लगाती है और कहती है कि देवर जी आप कहाँ हो, दो दिन से क्यों नहीं घर पर आ रहे हो। तो pawan कहता है कि भाभी आप चिंता मत करो, यह सब बातें मैं भैया को कभी नहीं बताऊंगा, पर मुझे कुछ और पैसा चाहिए। भाभी यानी दीपा अपने देवर से कहती है, pawan आप घर पर आ जाओ, मैं पैसा का इंतजाम करके रखती हूँ। इधर भाभी यानी दीपा अपने प्रेमी faizan को कॉल लगाती है और यह सब बातें बताती है कि मेरा जो देवर है pawan, वह हमें ब्लैकमेल कर रहा है, पहले से ज़्यादा पैसा मांग रहा है। दोनों एक प्लान बनाते हैं और प्लान के मुताबिक pawan को घर पर बुलाते हैं। pawan घर पर आता है तो भाभी से कहता है, भाभी मेरा पैसा कहाँ है। भाभी कहती है, pawan आप छत के ऊपर वाले रूम में चलो, मैं पैसा लेकर आती हूँ। इधर दीपा अपने प्रेमी यानी faizan को बुलाकर एक रूम में रखी हुई रहती है और दोनों साथ ऊपर स्टोर रूम में जाते हैं और pawan को एक धारदार हथियार से गला रेत कर उसकी हत्या कर देते हैं। जब पुलिस की इस घटना का पता लगता है तो पुलिस वाले pawan के घर पर आकर pawan की जो लाश होती है उसको पोस्टमार्टम के लिए गांव के नज़दीकी अस्पताल में भेजते हैं तो पता लगता है कि उसकी हत्या एक सर्जिकल ब्लेड से गला रेत कर की गई है। दोस्तों, इस कहानी को सुनाने का उद्देश्य मुझे किसी को ठेस पहुंचाना, किसी को तकलीफ पहुंचाना नहीं है। बस आपको बताना है कि आप जहां भी रहे सुरक्षित रहें और अपना परिवार, अपने घर का ख्याल रखें। धन्यवाद।